पालर के महंगे सारे ट्रीटमेंट्स करवाने के बाद भी अगर आपके स्किन पर ग्लो नहीं आ रही हो या फिर आप अपने बहुत जादा पिग्मेंटेशन डाग स्पॉट्स की प्रॉब्लम से जादा परिशान हो रखे हो तो गाइस यह जो आप खूब सूरत सी माजिकल प मदद लें लेट्स केट स्टाटेट हे गाइस वालकम बैक तुमाई चैनल मैं हो सिलकी और आप देख रहे हो सिलकी ब्यूटी तो आप से एक छोड़ी सी रिक्वेस्ट है चानल पर नियू हो और अभी तक चानल को सब्सक्राइब निकला तो चल्दी से चानल को प्रेस कर लें और वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर करें तो आज की रेमेडी आपके स्किन के जिद्दी जाहिया जो आपके चीक्स पर आपके नोस पर बहुत जादा हो रखी है ना उससे कंप्लीटली छुटकारा दिलाएगी या फिर कभी आपको एक्ने की और एक्ने स्पॉर्ट्स आपके स्किन से जाही नहीं रहे हो तो गाइस यह सारी प्रॉब्लम आज यहां पर दूर होने वाली है तो उसके लिए मैंने यहां पर सबसे पहले एक क्लीन बोली है जिसमें हमने फॉर्स्ट इंग्रेडियंट्स यहां पर वन डेबल स्पॉन ग् जिसे हम बेशन भी कहते हैं और बेशन एक बेस्ट फेस क्लिंजर होती है जो हमारे स्किन को बहुत ही मायर तरीके से क्लीन करती है साथ ही एक बेस्ट फेस एक्सफॉलियेटर भी होती है जो स्किन के डेच सेल्स को बहुत अच्छे से रिमूव करती है तो यहां पर आप बे भाँ जाती है तो मुझे ना या प्राबल्लम होती है मैं जब भी धूब में जाती हुना हो चंक है और इसे बचलिए हाँ यहां पर मैंने पिंच ओफ वायल तर्मरी को लिया है वायल तर्मरीक छीसे हम कस्थूरी हल्दी भी कहते और यह हल्दी इतनी साधा अच्छी होती है कि यह हमारे स्किन को ये-लो नहीं करती बलकर इस स्किन पर एक फियर लुक देती है और जो आकनी बिल्दव हो रहे होते है उसे भी प्रेयर कर देती है यहाँ पर अगर आपके पास यह हल्दी ना हो तो आप kitchen हल्दी ले सकते हो पर उसकी quantity आपको बिल्कुल थोड़ी सी रखने है फिर next जो हमने हा लेना है यह मैंने raw milk को लिया है raw milk जिसे हम कच्चा दूद भी कहते है तो यहां मैंने two double spoon raw milk को ले लिया है दूद में पाई जाती है लाक्तिक ऐसे जो पेशन के साथ mix होती है ना तो एक बहुत ही complete package बनती है हमारे skin के dark spots के लिए जो skin पर जिदी जाईया है या फिर आपके skin पर fine lines की problem आ रखिये तो उसे भी milk जो है बहुत अच्छे से clear करती है और अगर आपके skin बहुत जादा dry है तो वो भी यहां पर अच्छ से moisturize होती है और next हमने वो magical powder को ले लिया है जो vitamin C से भरी हुई है और vitamin C हमारे skin के लिए सबसे best होती है जाईयों की परिशानी दूर करने में और skin पर instant glow लाने के लिए तो अब मैं आपको बताती हूँ यह खूपसूरत सी चीज है हमारी orange peel powder तो यहां पर आप देख सकते घर पर ही प्रिपेर कर लिया था तो आप भी अगर online purchase कर सकते हो इस orange peel powder को तो जरूर ले या फिर अगर आप चाहते हो कि आप भी मेरी तरह घर पर इस powder को बनाओ तो प्लीज मुझे आप कमेंट करके जरूर बटाएं तो यहां मैंने वन टेबल स्पून orange peel powder को ले लिया है औ यह powder इतनी जादा super होती है ना क्योंकि मैं तो इस पूरी remedy को week में 3 days जरूर यूज करती हूं मेरी skin ना इससे बहुत जादा soft and supple होती है चहरे पर बहुत अच्छी से निखाराती रहती है तो यह चीज आप जरूर लेकर के रखे orange peel powder में vitamin C बहुत जादा होती है और जब एरिया पर apply करते हो ना तो यह skin पर 100% work करती है तो यहाँ पर मैं इसे बहुत अच्छे से mix कर ले रही हूं और अब बारिया है इसके application की तो मैं तो इसे मेरे hands पे apply करके बता रही हो पर आपको इसे अपने face पे neck पे बहुत अच्छे से apply कर लेना है और ना आपसे बहुत चो से watch कर रहे हो प्लीज मुझे comment करके जरूर बताए ताकि मुझे भी पता चल सके मेरी वीडियो कहां तक जा रही हो और प्लीज अपना प्यार और support अपनी सिल्की के साथ ऐसे ही बनाए रखे तो यहाँ पर मैं इसे मेरे hands पे बहुत अच्छे से rub करते हुए apply कर रही हूं आपको इस mask को अपने skin पर 15 minutes लगाए रहना है then you can wash your face with the help of that water और आप यहाँ पर live लिजल देख सकते हो मेरे hands बहुत साथा सॉफ्ट हो रखे स्किन की सारी tanning जा चुकी है तो यह वाली खुबसूर्टी अब भी देखने वाले हो जब आप इसे week में 3 टाइम्स यूज करोग तो यह थी मेरी आज की वीडियो ठांक्स पर वजिए